पहले आपको बेसिक डिटेल्स दे दूँ।
जी।
चार मई को खुल रहा है परसों और नौ मई को बंद होगा। तो चार से नौ मई तक ये इशू खुला रहेगा। प्राइस बैंड 902 से नौ सौ उनचास रुपये का है। आप 15-15 शेयरों के लॉट में अप्लाई कर सकते हैं और मैक्सिमम 14 लॉट अप्लाई कर सकते हैं रिटेल कैटेगरी में, यानी कि 210 शेयर का। इशू साइज इक्कीस हज़ार नौ करोड़ का है और पूरा का पूरा ऑफर फॉर सेल है, यानी कि भारत सरकार इसमें शेयर बेच रही है। तो पहले मैं आपको बता दूं कि किस कैटेगरी में कितना रिजर्वेशन है, ठीक है ना।
जी सर, बिल्कुल।
तो टोटल नंबर ऑफ शेयर्स जो बिक रहे हैं वो 22 करोड़ 14 लाख के आसपास मान लीजिए। इक्कीस हज़ार करोड़ का ipo है, राउंड फिगर में बता रहा हूँ।
जी।
एम्प्लॉयज़ के लिए डेढ़ सौ करोड़ का रिजर्वेशन है, policy holders के लिए इक्कीस सौ एक करोड़ का रिजर्वेशन है, ठीक है। और उसके बाद बचे नेट ऑफर आपके लगभग लगभग उन्नीस करोड़ छिहत्तर लाख शेयर का।
हम्म।
तो ये जो नेट ऑफर है उसका पैंतीस परसेंट हमेशा की तरह रिटेल के लिए, क्यूआईबी के लिए पचास परसेंट और एचएनआई के लिए पंद्रह परसेंट, वो स्टैंडर्ड है।
जी। हम्म हम्म
लेकिन जो ये स्टैंडर्ड जो है वो एम्प्लॉयज़ और policy holder का कोटा निकालने के बाद ये टेक्निकल चीज़ें, इतना समझ लीजिए बहुत है।
हम्म। ठीक है, तो सबको मिलने के पूरे पूरे आसार हैं या सबको अप्लाई करने के लिए ऑप्शन दिए गए हैं।
बिल्कुल बिल्कुल,
ठीक है सर, तो रिटेल के लिए बड़ा रिजर्वेशन है।
यस, सेम, कोई कंडीशन में बदलाव नहीं।
रिटेल निवेशक किसे माना जाए?
जो, जो दो लाख रुपए से कम की एप्लीकेशन लगाता है वो रिटेल इन्वेस्टर्स यहाँ भी माना जाएगा।
कोई बाकी आईपीओ की तरह यही रहेगा।
एब्सोल्युटली।
अच्छा सर, बताएं कि फिर अगर रिटेल निवेशकों को अप्लाई करना है तो किस भाव पर करना चाहिए और डिस्काउंट का क्या है? क्योंकि काफी लोगों में कंफ्यूजन है कि एप्लीकेशन के समय डिस्काउंट मिलेगा या फिर जब शेयर्स मिलेंगे, अलॉट होंगे तब डिस्काउंट मिलेगा।
देखो, अलॉटमेंट तो मिलना ही मिलना है।
हाँ, वो तो है।
<laughs> जब एलआईसी कह रही है कि जो अगर आप रिटेल कैटेगरी में लगा रहे हो तो पैंतालीस रुपए का डिस्काउंट मिलना, लेकिन इस ipo की सबसे खूबसूरत बात है और मेरी समझ में ये पहला ipo जो आपको डिस्काउंट एप्लीकेशन के वक्त ही दे रहा है, आपको उतने पैसे कम ही लगाने।
जी। अरे वाह,
हाँ, नहीं तो जनरली अभी तक क्या होता है, जब आप किसी, आ, किसी में डिस्काउंट है भी तो आपको एप्लीकेशन के वक्त पूरा चेक देना होता है और बाद में आपको डिस्काउंट मिलता है।
अच्छा, पहले से। जी,
एलआईसी ने बहुत बढ़िया काम किया है, आप जब एप्लीकेशन कर रहे हैं तभी आपको डिस्काउंट मिल जाएगा।
तभी डिस्काउंट, ओके
तो समझिए आप रिटेल कैटेगरी में पैसा लगा रहे हैं और रिटेल कैटेगरी में दो लाख तक की एप्लीकेशन आप लगा सकते हैं। आप जब अप्लाई करने जाएंगे तो अप्लाई करने जाएंगे तो फॉर्म भी मेरे पास है, बहुत बढ़िया फॉर्म बनाया है, एकदम क्रिस्टल क्लियर, आराम से सब ड्रॉप डाउन वगैरह सारा है। तो जैसे आप जाएंगे रिटेल कैटेगरी में, आपको पूछेंगे कितने शेयर लगाने हैं, जैसे शेयर लगाने फिर आप प्राइस डाल दीजिए। सपोज आपने प्राइस बैंड डाला है नौ सौ उनचास का हाईएस्ट, ठीक है।
जी,
जैसे ही प्राइस बैंड डालेंगे डिस्काउंट आ जाएगा पैंतालीस रुपये का और बचे हुए जो पैंतालीस रुपये निकाल के आपका जो प्राइस है उस नौ सौ चार रुपये, उसी के हिसाब से आपको पेमेंट करना है।
बहुत बढ़िया।
तो मतलब आपको पेमेंट नौ सौ उनचास से नहीं करना है, सीधा नौ सौ चार से करना है, ताकि वापस आपके अमाउंट ब्लॉक होने का, रिफंड आने का झंझट ही खत्म, ठीक है।
हाँ हाँ, नौ सौ चार से करना है, क्लियर है, क्लियर है।
तो रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए नौ सौ उनचास रुपये का प्राइस बैंड है ऊपर, पंद्रह शेयरों के लॉट में अप्लाई करना है, पैंतालीस रुपये का डिस्काउंट है, मैक्सिमम आप चौदह लोट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जो अमाउंट आएगा एक सिंगल लोट के लिए जो आपका अमाउंट ब्लॉक होगा वो होगा तेरह हजार पांच सौ साठ रुपए, नौ सौ चार मल्टीप्लाइड बाई पंद्रह, डिस्काउंट लगने के बाद।
ओके, तो ये डिस्काउंट लगने के बाद हो रहा है।
हाँ। समझो आप नौ सौ उनचास में कर रहे हो हायर बैंड पर, जो कि मेरी राय उसी पर करिए, नौ सौ उनचास पे करिए, और अधिकतम अमाउंट अगर आप लगाना चाहते हो रिटेल कैटेगरी में तो वो दो सौ दस शेयरों का होगा, मल्टीप्लाई बाई नौ सौ चार, कुल मिलाकर एक लाख नवासी हजार आठ सौ चालीस रुपए की एप्लीकेशन आप लगा सकते हैं। लेकिन सेफ्टी के लिए आप कट ऑफ प्राइस डाल दें।
ओके।
हर रिटेल इन्वेस्टर्स को मैं बोलूँगा कट ऑफ प्राइस जरूर लिख दें, ताकि जो भी प्राइस आए, चाहे वो नौ सौ उनचास की एल आई सी डिसाइड करे या 902 की करे, आपको जो आपने समझो नौ सौ उनचास में भी अप्लाई कर दिया और कट ऑफ लिख दिया और पता चला एल आई सी की प्राइस 902 तय हुई, तो आपको 902 में मिलेगा।
हाँ।
चिंता मत कीजिएगा आपके पैसे ज्यादा लग जाएंगे, ऐसा नहीं है।
करेक्ट करेक्ट।
जो कट ऑफ प्राइस आएगी, लेकिन समझो आपने 902 में अप्लाई किया और आपकी अलॉटमेंट प्राइस आ गई नौ सौ उनचास, तो आपको कुछ नहीं मिलेगा।
कट ऑफ प्राइस उसके ऊपर है, नहीं मिलेगा।
इसलिए कट ऑफ हाईएस्ट प्राइस पे अप्लाई करके कट ऑफ प्राइस लिख लीजिए, सिंपल।
और जो आपकी जेब से जा रहा है वो डिस्काउंट कट के जा रहा है, तो उसमें तो आपको परेशान की जरूरत नहीं।
हाँ भाई, क्या होगा, आपने जैसे नौ सौ उनचास डाला है, पैंतालीस रुपये डिस्काउंट आया, सो अगर आप नौ सौ उनचास पे अप्लाई कर रहे हैं तो आपका अमाउंट जो ब्लॉक होगा नौ सौ उनचास से होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होगा, नौ सौ उनचास में से पैंतालीस घट जाएगा और नौ सौ चार रुपये के हिसाब से ही आपका अमाउंट ब्लॉक होगा।
करेक्ट, बिल्कुल बिल्कुल,
तो अभी तो यूपीआई में करना है या एएसबीआई में करना है तो डायरेक्ट आपके बैंक अकाउंट में पेमेंट ब्लॉक हो जाता है, या यूपीआई में पेमेंट आपका जाएगा तो आपका पेमेंट जो जाएगा ना वो डिस्काउंट के बाद ही जाएगा, अप फ्रंट डिस्काउंट इसको ये समझ लीजिए, ये बहुत बढ़िया काम है।
हम्म, एग्जैक्टली, डिस्काउंट के बाद है, वो घबराने की बात नहीं, अप फ्रंट डिस्काउंट, हाँ ये बहुत है। तो फिर बाद में कंफ्यूजन भी नहीं होगा, कोई प्रॉब्लम भी नहीं आने वाली है।
यस यस
ठीक है सर, तो रिटेल के लिए तो हर बार की तरह ये है और आपको इसी तरह डिस्काउंट के साथ करना है। अच्छा सर, इसमें तो पॉलिसी होल्डर्स के लिए भी कोटा मिल रहा है, क्या है वो?
बिल्कुल है।
वो?